आज हम बनाएँगे नारियल की बर्फ़ी, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल मार्केट से भी अच्छी आप घर पे बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक क्रीमी सा दूध तैयार करेंगे। तो यहाँ पे डेढ़ कप ले लिया फुल क्रीम दूध, गाढ़े दूध का इस्तेमाल करेंगे। तो तो इस तरह से मैंने कॉफ़ी मग का इस्तेमाल किया, दूध कम ज़्यादा हो जाएगा तो कोई मसला नहीं, आप एक कप या फिर दो कप भी ले सकते हैं। और आठ से दस इसमें ऐड करेंगे काजू, ये भी ऑप्शनल है, अगर आप चाहें स्किप भी कर सकते हैं। और चार चम्मच लेंगे मिल्क पाउडर, चार से पाँच भी कर सकते हैं। मिल्क पाउडर भी आप स्किप कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है, डालेंगे तो अच्छा टेस्ट आएगा। और एक से दो चम्मच इसमें ऐड करेंगे फ्रेश मलाई, ये ज़रूरी है, इससे बहुत अच्छी रिचनेस आएगी मिठाई में। और आपको मलाई फ्रेश ही लेनी है, खट्टी मलाई नहीं लेनी है, बिल्कुल फ्रेश मलाई होनी चाहिए। और सारी चीज़ों को मिक्सी में हमें एक से दो बार चला लेना है, इस तरह से बहुत ही थिक और बहुत ही क्रीमी इस तरह से ये मिल्क तैयार हो जाता है। तो ये देखिए कितना अच्छा हमारा मिल्क बन के तैयार हो चुका है। बर्फ़ी बनाने के लिए आपको फुल क्रीम दूध का ही इस्तेमाल करना, पतले दूध का इस्तेमाल नहीं करना। तो यहाँ पे ले लिया एक पैन और एक छोटा चम्मच ऐड कर देंगे इसमें देसी घी और अब ऐड कर देंगे इसमें नारियल का बुरादा, यानी कि कोकोनट फ्लेक्स। और अच्छे से हमें रोस्ट कर लेना है एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे। अच्छे से इसमें खुशबू आने लगे और थोड़ा सा ये कड़क हो जाए, बस हमें इतना ही रोस्ट करना है, इसका कलर नहीं चेंज करना वरना जल जाएगा इसका फ्लेवर। तो बस हमें दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने दो से तीन मिनट के लिए रोस्ट किया, बहुत अच्छी इसमें खुशबू आने लगी और थोड़ा सा ये कड़क हो गया है। और इसमें ऐड कर देंगे दूध, जो हमने क्रीमी सा दूध बनाया था वो ऐड कर देंगे। और दूध ऐड करने के बाद भी हमें फ्लेम को हाई नहीं करना, दूध ऐड करने के बाद हमें इसे लगातार चलाते रहना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। यहाँ मैं हल्का सा मैं कलर ऐड कर रही हूँ येलो कलर का, बर्फ़ी में हल्का सा कलर आ जाए। ये भी ऑप्शनल है, आप चाहे तो कलर ऐड कीजिए वरना स्किप कर सकते हैं, या फिर अपनी पसंद का कोई सा भी कलर ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने थोड़ा सा बस पिंच ऑफ इसमें ऐड किया येलो कलर, जिससे बर्फ़ी का थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, बहुत ही थोड़ा सा अच्छा सा लुक आ जाएगा। तो कलर ऐड करके हमें इसमें चलाते रहना है अच्छे से, गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। तो इस तरह से पाँच से छः मिनट के लिए हम चलाते रहेंगे और थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाएगा, दूध अच्छे से इसमें सूख जाएगा। बर्फ़ी में थोड़ा सा फ्लेवर देने के लिए यहाँ पे मैंने ऐड किया तीन से चार ड्रॉप रोज़ एसेंस। आप चाहें तो अपनी पसंद का कोई सा भी फ्लेवर ऐड कर सकते हैं, इलायची पाउडर ऐड कर सकते हैं, केवड़ा वाटर या ऐड कर सकते हैं, या फिर आप इसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं प्लेन ही, आप मर्ज़ी आपकी जो भी ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं। फ्लेवर ऐड करेंगे तो अच्छी खुशबू आएगी और अच्छा फ्लेवर भी आएगा, बिल्कुल मार्केट जैसी हमारी बर्फ़ी लगेगी। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से सूख चुका है दूध यहाँ पे। और अब इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो चीनी मैंने हाफ कप से थोड़ा सा कम लिया है, मैंने थोड़ा सा कम मीठा रखा है। आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से आप इसमें चीनी ऐड कर सकते हैं, जिस हिसाब से आप मीठा या फिर फीका खाना चाहें। आप चाहें तो आधा कप ऐड कर सकते हैं।
तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कम मीठा रखा क्योंकि मेरे वहाँ सबको मीठा बहुत ज़्यादा पसंद है, बच्चों को बहुत पसंद है मीठा, वो बहुत ज़्यादा खाते हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा फीका ही रखती हूँ। आप चाहे तो डेढ़ सौ ग्राम चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, मर्ज़ी आपकी, ये आपके ऊपर है। आप अपने घर पे बना रहे मीठा तो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा इसमें चेक कर देख सकते हैं, कम हो या ज़्यादा, आप अपने हिसाब से बाद में चीनी ऐड कर सकते हैं। और आप साबुत चीनी ऐड कर सकते हैं या फिर आप चीनी का बुरादा भी ऐड कर सकते हैं। जिस चीज़ में आप कंफर्टेबल हो वो चीज़ आप इस्तेमाल कीजिए और ऐड भी कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने इसे चलाया और बहुत अच्छे से इसका डो जैसी शक्ल इसकी बनने लगी है। पाँच से छः मिनट के लिए मैंने इसे चीनी ऐड करने के बाद अच्छे से इसे इस तरह से पकाया, कुक किया। तो ये देखिए बिल्कुल आटे जैसा इसका डो बनने लगा है और ये हमारी बर्फ़ी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बस दो मिनट के लिए और इसे चलाएंगे ताकि इसमें कच्चापन भी कहीं से रहे नहीं, जो भी कसर हो इसकी पूरी हो जाए और बिल्कुल हमारी अच्छी बर्फ़ी बन के तैयार हो चुका है। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इसकी जो है बर्फ़ी बन के तैयार हो चुकी है। गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, साइड में रखेंगे और तो यहाँ पे ले लिया मैंने एक प्लेट, इसके ऊपर लगा देंगे देसी घी। आप चाहे तो थाली का इस्तेमाल कर सकते हैं, बर्फ़ी मोड़ ले सकते हैं, मर्ज़ी आपकी। तो इस तरह से प्लेट में भी बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। तो ये देखिए घी बिल्कुल मेल्ट हो चुकी है। अब इसमें ऐड कर देंगे बर्फ़ी के डो को, अच्छे से सेट कर लेंगे। अभी ये बहुत गर्म है, कम से कम हमें आधे घंटे के लिए रखना है। आधे घंटे के बाद ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। तो ऊपर से भी थोड़ा सा लगा देंगे देसी घी और इस तरह से स्पैचुला की मदद से हमें अच्छे से स्प्रेड कर लेना है ताकि प्लेट में ये इवनली फैल जाए, कहीं भी पतला मोटा ना रहे। तो इस तरह से थोड़ा सा टैप कर देना है। इसे सजाने के लिए आप सिल्वर वर्क या फिर गोल्डन वर्क आप लगा सकते हैं या फिर आप कलर वाली नारियल का नारियल का बुरादा भी लगा सकते हैं। तो एक घंटे के बाद ये देखिए बर्फ़ी बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में रख कर भी आप सेट कर सकते हैं। ऐसे कटिंग कर लेंगे, आप अपनी मर्ज़ी से कोई सा भी शेप इसमें कटिंग कर सकते हैं, कोई सा भी शेप दे सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मेरी कटिंग हो चुकी है। तो इसके ऊपर सजाने के लिए मैंने लगाया थोड़ा सा पिस्ता, कलर कॉम्बिनेशन अच्छा लग रहा था इसलिए मैंने ऐड कर दिया। आप अपनी मर्ज़ी से कोई सा भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं या फिर इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा मुलायम हमारी बर्फ़ी बनके तैयार हो चुकी है। टेस्ट तो इसका कमाल धमाल बिल्कुल था, मार्केट से भी कहीं ज़्यादा अच्छी और टेस्टी, हेल्दी और हाइजीनिक भी।